हेलो मैं दिए फ्रेंड वेल्कम प्रेंड एजुगेशन पॉइंड आनलाइन तो फ्रेंड कैसे हैं आप लोग आयो पहर अच्छे होंगे पहले क्लास में आपने बेसिक्स पढ़ा था जहां पर मैंने अडिशन अप्रैक्शन वहां पर आपको बताई थी दूसरा क्लास में अपने ग्रेडियंट ऑफ फंक्शन पढ़ाता आज अपन उसी टॉपिक को आगे लेकर चलेंगे और आज भी आप देखिए का कैसे ग्रेड इसको solve कर पाऊ आगे के topics के तो इससे क्या होता है friend हर topic क्या हो जाता आपके लिए important हो जाता है और जब topics repeat होते हैं तो वह हमें को क्या करते हैं mature भी कर देते हैं ठीक है friend चलिए तो आज अपन पढ़ने वाले हैं unit normal vector इसको denote करते हैं अपन n-caps देंगे it is denoted by n-cap ठीक है अगर इसका formula की बात की जाए तो n-cap is equals to क्या होता है friend gradient 5 upon mod gradient 5 यह होता है आपका n-cap का formula gradient 5 upon mod gradient 5 और gradient 5 अपन को निकालना आता है यहाँ पर स्विफ फशिफ अपन को mod gradient 5 निकालना सीखना पड़ेगा अगर दोनों को आप divide कर दोगे तो यह क्या हो जाएगा friend आपका unit normal vector हो जागर इसके बात का जो topic वहाँ पे gradient और unit normal vector दोनों को निकाल कर मिलाने पे आपका directional derivative बनता friend तो इसलिए हर एक topic यहाँ पे क्या होता है important हो जाता है ठीक है तो चलिए अगर आपको कभी भी किसी question में unit normal vector निकालने के लिए दे तो आप समझ जाएगा कि आपको n cap निकालने के बारे में कह रहा है और n cap का जो formula होता है वो होता है gradient 5 upon mod gradient 5 तो आप इसको note कर लेजे तब आपक question करते हैं ठीक है note it बच्चा पार्टी note it तो चलिए फ्रेंड देखिए पहला question करते है unit normal vector का बहुत जादा important इसमें जादा अदम नहीं है तो आपको जादा परिसान हो नहीं है my dear friend चलिए तो यहां पर question देखिए find the unit vector normal to the surface ठीक है unit normal vector को unit vector भी कहते है ठीक है normal to the surface x y cube z square equals to 4 at the point minus 1 minus 1 और 2 तो आप question पड़ोगे तो आपको यहां पर साफ साफ दिख रहा क्या निकालना है friend आपको निकालना है unit vector ठीक है जिसको अपन unit normal vector भी कहते है क्योंकि यह जो होता है यह normal होता है पहलाल मैं चूरी में नहीं जाना चाहता हूं आप बस question को देखे और आपको unit vector निकालना है तो unit vector निकालना है जिसका formula क्या होता है gradient 5 upon mod gradient 5 तो आपको किसी भी तरीके से जो आपका function दिया हुआ उसका gradient निकाल लेना है अगर आप gradient निकाल लेते हैं तो आप अराम से unit normal vector निकाल पाएंगे यह तो आप unit vector निकाल पाएंगे इसका बहुत ही आसानी से ठीक है चलो देखो कितना simple सा connection यहाँ पर बन रहा है आपको बोला है unit normal vector निकालने के लिए लेकिन अपन क्या निकालने अपन निकालने ग्रेडियंट 5 क्योंकि ग्रेडियंट 5 से ही क्या निकलेगा आपका unit vector निकल यह हुआ है x y cube z square is equals to 4 एक काम करो इस 4 को इधर भीग दो तो यह हो जाएगा x y cube z square minus 4 is equals to 0 अब इसको आप क्या माल लो इसको आप 5 माल लो इसको आप क्या माल लो 5 माल लो x y z square minus 4 ठीक है पेटा ज़र यहाँ पे आपको point दिया हुआ है कितना है minus 1 minus 1 और 2 तो फिलाल आपको भले ही निकालना है unit vector आप सबसे पहले निकालेंगे gradient 5 उसके बाद देखते हैं आगे क्या होगा फिलाल अब भी gradient 5 निकालते है ठीक है चालो तो gradient 5 इसके पहले वाले क्लास में हमने बहुत अच्छे से सीखा है कि gradient 5 मतलब क्या operator 5 ठीक है बेटा चला operator का क्या होता है फॉर्मूला i cap dell upon dell x j cap dell upon dell y k cap dell upon dell ठीक है और phi की value क्या होती है फाई की value होती है x यहाँ पर y cube होगा x y cube z square minus 4 ठीक है तो यहाँ पर तो यार कोई दिक्कत वाली बाती ही नहीं दिख रही मुझे कहीं दूर दूर ता क्योंकि आपको सिर्फ अभी gradient 5 निकालना है ठीक है चल इस function को इसमें multiply करो इस function को इस function को इसमें multiply करो इस function को इसमें multiply करो ठीक है तो यह कुछ इस प्रकार का हो जाएगा i cap dell upon dell x ठीक है x y cube z square minus 4 plus j cap dell upon dell y x y cube z square minus 4 plus k cap अगर इसमें multiply होगा तो dell upon dell z x y cube z square minus 4 ठीक है friend देखो तो हमने अपना basic अच्छा किया हमने gradient 5 अच्छा सिखा तो आज उसका use यहां पे हो रहा होगा भले gradient 5 आपको ना पूछे लेकिन उसका use आपको हर जगा करना है ठीक है चलिए तो यह i cap देखो यहां x का differentiation हो जाएगा 1 ठीक है बचा किया आपका y cube z square ठीक है minus 4 है तो 4 का differentiation क्या हो जाएगा 0 क्योंकि 4 क्या है आपका constant है अब आगे देखो plus j cap यहां पे x अपनी जगा पे रहेगा और y cube को differentiate करोगे तो यह हो जाएगा 3 y square y cube को differentiate करोगे तो यह हो जाएगा आपका 3 y square z square अपनी जगा पे रहेगा और minus 4 है तो 4 का differentiation 0 देखो बेटा यहां पर जब x था d upon dx तो x वाले को differentiate की है यहां पे d y है तो y वाले को differentiate की है क्योंकि देखो हमेशा कितना ले ली जाओ गया थोड़ा बहुत तो shortcut मानना ही पड़ेगा लेकिन अपने basics को सीख कर shortcut मा रहा है ठीक है चलो तो plus cake है अगर आप z की बात करो तो यहां पे x y cube वैसा का वैसे ही रहेगा z square का differentiation हो जाएगा 2z और minus 4 का क्या हो जाएगा minus 0 ठीक है चलो आप इसको range करके लिखो तो y cube z square minus 0 क्या हो जाएगा आपका यह हो जाएगा y cube z square i cap प्लस इसको range करोगे तो 3 x को पहले लिखो फिर y square और फिर z square j cap प्लस फिर इसको अगर लिखोगे तो 2 को पहले लिखो फिर x फिर y cube फिर z k cap ठीक है फेंट चलो तो यहां तक आपका क्या निकल गया यहां तक आपका निकल गया gradient 5 ठीक है अब दोको यहां पे दो रास्ते हैं या तो पहले point put कर दो या तो unit normal vector लिखने के बाद point put करना लेकिन जब वहां पर point put करो तो दिक्कत हो जाएगा तो आप क्या करो यही पर point put करो ताकि आपको क्या हो आसानी हो आपने gradient 5 निकाल लिया है अब आप क्या करो यही पर point को put कर दो ठीक है चलो तो point क्या था हमारा at minus 1 minus 1 और 2 तो इसका मतलब क्या है फ्रेंड से पहले वाले class में के ताभी कुछ भी नया नहीं आया है तो मुझे भी ज्यादा excited होने की जरुवत नहीं है आराम से भी चीजों को यहां पर open कर सकते है जहां पर लगेगा कि नहीं मुझे excited होना है मैं होंगा अब फिलाल यहां पर excitement की कोई भी ऐसी बात नहीं है प्यारा क्या है य के जगा पर टू पर कोई जेकशा से प्लस तू अपनी जगा पर है एक से जगा पर क्या एक सकी जगा पर है माइनस वन एक यू मतलब की माैनस वन का क्यूब और यहाँ पर Z है तो Z यहाँ पर कितना होगा बिटा Z हो जाएगा 2 ठीक है फेंड चले इसको थोड़ा सा solve करते हैं तो देखो minus 1 का cube आपका minus 1 और 2 का square 4 तो 4 into minus 1 minus 4 I cap ठीक है आप यार ओरली calculate कर सकते हूं इंजिनियर हो भगवान नहीं वो मैंने back रखा वैसा इंजिनियर हो भगवान नहीं क्या चले यहाँ देखो minus 1 का cube minus 1 और 2 का square 4 तो 4 into minus 1 minus 4 I cap अब यहाँ देखो पिटा minus 1 का square आपका हो जाएगा plus 1 plus 1 into minus 1 minus 1 minus 1 into 3 minus 3 और यहाँ पर 2 का square 4 तो minus 3 into 4 minus 12 j cap ठीक है पिटा आप चाहँ तो इसको separate side में कर लेना if you have confusion and that आप इसको separate कहीं भी कर लेना ऐसे कर लेना 3 minus 1 minus 1 का cube क्या होता है minus 1 2 का square कितना होता है 4 sorry square है न तो 3 into minus 1 minus 3 minus 3 into 1 minus 3 minus 3 into 4 minus 2 ठीक है फ्रेंट चले अब आगे बढ़ते है minus 1 और यह minus 1 का cube हो जाएगा minus 1 तो minus 1 into minus 1 plus 1 और 1 into 2 2 और 2 2 जा 4 k cap चलो तिहां पर मैंने कुछ भी आपको rocket science नहीं बताया जो आपको बहुत परिसान कर दे हैरान कर दे ऐसा कुछ भी मैंने नहीं बताया फ्रें सिर्फ और सिर्फ आपको gradient 5 निकालने बताया है जो कि आप इससे पहले सीख चुके हो ठीक है प्यारा बच्चा चले तो आप वीडियो को पाउस करके इसको note कीजी और हमने यहां पर क्या निकाल लिया हमने gradient 5 निकाल लिया यहां पर क्या है वो minus 4 i cap minus 12 j cap और plus 4 i cap ठीक है फ्रेंट चले वीडियो को पाउस करके नोट कीजी हमने यहां पर प्यार से gradient 5 को निकाल लिया और देख लो बेटा के differentiation का कितना importance अगर आपको differentiation का knowledge नहीं है आप कुछ नहीं कर सकते लेकिन आपनको भी पता है कि अपने different session कितनी अच्छे से सीखा है अगर अपन नहीं सीखते तो दिक्कत में आते हमने सीखा थो में दिक्कत में नहीं है ठीक है चाल कुछ नहीं बेटा जब अपने step by step पढ़ेंगे न हरे चलिए तो आपनको निकालना क्या था friend आपनको निकालना था unit vector ठीक है जिसको unit normal vector भी कहते है आपनको निकालना था unit vector जिसका formula होता है n cap is equals to gradient 5 upon mod gradient 5 ठीक है चलो gradient 5 की value कितनी gradient 5 की value है minus 4 i cap minus 12 j cap और plus 4 k cap ठीक है फिर mod में gradient 5 minus 4 i cap minus 12 j cap plus 4 k cap ठीक है देखो बेटा कुछ नहीं किया gradient 5 की value यहाँ पर लिखी और नीचे में क्या था बेटा mod gradient 5 तो देखो यहाँ पर mod लगा के वही value यहाँ लिखके ठीक है ना ऐसा कुछ भी नहीं किया जो आपको परिशान करें देखो अच्छे से gradient 5 की value लिखी और नीचे भी gradient 5 की value लिखी उसमें क्या लगा दिया sorry for that इसमें लगा दिया अपने mod ठीक है अब इसको solve कर लेंगा हमारा unit normal vector निकल जाएगा लेकिन आब आप बोलोगे सर मॉड कैसे निकालते हैं किसी देक्टर का डिब आपने class to world में पढ़ा होगा और नहीं भी पढ़ा है तो कोई दिक्कत की बाद नहीं है ठीक है चलिए सबसे पहले आप देखिए कि mod कैसे solve होता है यह तो कर लो गया गया और नीचे भी gradient 5 है लेकिन यहां पर यह होता है तो सबसे पहले क्या करोगे आप रूट लोगे सबसे पहले क्या लोगे आप रूट लोगे फिर आप लोगे i के coefficient का square तो i का coefficient क्या है 2 तो 2 का whole square फिर plus में आप क्या लोगे j के coefficient का square j का coefficient क्या है 3 है तो 3 का whole square plus फिर आप लोगे k के coefficient का square k का coefficient कितना है 4 है तो यह हो जाएगा 4 का square बहुत सिंपल आपको root लेना है फिर i के coefficient का square plus फिर j के coefficient का square प्लस फिर के की कोफिशेंट का स्क्वार ठीक ऐसे आपन मॉट सॉल्ब कर लेते हैं बस हो गया तू का 4, 3 का 9 और 4 का 16 आप इसको आइड कर दू 25 और यह हो गया उंटे, ठीक है देख लेना क्या आ रहा नहीं आ ठीक है फ्रेंट चले तो आपन को इसका मॉट सॉल्ब करना पड़ेगा नीचे वाले का उपर वाला वैसे का वैसे रहेगा, मैनस 4i, मैनस 12j, प्लस 4 के जब इसका मॉट सॉल्ब करना है अपन को, इसका नीचे वाले का, तो मैने क्या बोला था, i के कोफिशन्ट का स्क्वार, तो i का कोफिशन्ट क्या है, माइनस 4, तो यहाँ पर हो जाएगा, माइनस 4 का होली स्क्वार, प्लस, फिर मैने बोला, j के कोफिशन्ट का स्क्वार, J का coefficient minus 12 ठीक है minus में तो है कोई दिक्कत की बाद नहीं है तो आप लिखोगे minus 12 का holy square ठीक है पेटा plus K के coefficient के square तो K यहाँ plus में 4 का holy square कोई दिक्कत की बाद नहीं है ठीक है तो इसको अपन लिख सकते हैं minus 4i minus 12 J plus 4K upon upon root under minus 4 का square हो जाएगा 16 और minus 12 का square हो जाएगा 144 और 4 का square हो जाएगा 16 तो दो को 144 plus 32 यह हो गया 6 और यह हो गया 176 ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है तो अपन लिखेंगे minus 4i cap minus 12 J cap plus 4K cap upon root under 176 इसको solve मत का ना ऐसी रहन दो यह आपका क्या हो जाएगा answer हो जाएगा मतलब आपका unit normal vector निकल गया ठीक है ठीक है तो देख लो कितना ज्यादा आसान है कुछ भी ऐसा नहीं जो आपको परिसान करें जब भी आपको unit normal vector निकालने के लिए बोलेगा मतलब की unit vector निकालने के लिए बोलेगा तो आपको function देखना उसका point देखना function से आपको निकाल देना ग्रेडियंट और जो gradient आप निकालोगे उसको point जरूर पूट कर देना जो gradient आप निकालोगे फिर उसी gradient के आप mods उसको divide कर दोगे तो वो क्या होता आपका होता है तो चलो यह एक पहला सिंपल सा question था एक और question करते हैं कि इसमें ज्यारा questions करने की जो तनी निए topics को अपन cover up करना पड़ेगा न बेटा बले एक दो questions अपन करें topic को cover up करना पड़ेगा ठीक है फिर उसको आपन करते हैं और प्यारा question करते हैं और यहां से अपना जो concept है उसको आप और clear कर लीजेगा ठीक है चली friends अपसे पहले आप देखिए question में क्या लिखा हुआ है question में लिखा हुआ है find the unit normal vector unit normal vector निकाली है चली यहां तो clear होगा है कि अपनको unit normal vector निकालना है normal to the surface जो surface के normal हो five equals to x square plus y square minus z यह आपका function दिया हुआ है और हर question में आपको दिया हुआ ही रहेगा और कभी-कभी यह normal word नहीं रहेगा कोई बात ने friend हमेशा जो है आपको unit normal vector नॉर्मल ही निकलता किसी surface का और मैं अभी theoretical आपको knowledge नहीं देना चाहता हूं 11 12 आपने बहुत लिए बताओंगा कभी अगर समय रहा तो क्या है क्या है इसका uses क्या है इसका theoretical meaning क्या है सब बताओंगा फिलाला भी course इतना ज्यादा बढ़ा है कि अपने to the point पढ़ते है और अपने knowledge को confirm करते है ठीक है at the point 125 चले तो यहाँ पर आपको दे दिया गया 5 की वैलू साफ साफ क्या दिया हो फ्रेंड एक्स स्क्वार प्लस वाई स्क्वार माइनस जेड और आपको point दे दिया है 125 ठीक है तो आपको formula पता है यह unit normal vector का क्या पता है n cap is equals to gradient 5 upon me mod gradient 5 तो आपको सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा उसके बाद आप इसका mod निकालेगा दोनों को divide किजेगा तो आपको unit normal vector निकल जाएगा ठीक है तो चलो बिना समय का waste किए अपन क्या करते हैं यहां पर सबसे पहले gradient 5 निकालते हैं ठीक है और अभी निकालो gradient 5 जितना निकाल सकते हो भले आपको आ चुका हो लेकिन जितना practice करोगे उतनी accurate बनोगे ठीक है चली तो practice करना कभी बुरा नहीं होता है तो आप सबसे पहले निकालेंगे gradient 5 ठीक है और सभी को पता है gradient 5 होता है आपका operator 5 operator की value आपको पता है i cap del upon del x j cap del upon del y plus k cap del upon del z ठीक है और 5 की value आपको पता है x square plus y square minus z है ठीक है प्यारा बच्चा चली आपनको gradient 5 निकालना था gradient 5 means क्या operator 5 operator की value यहाँ पर आपको dv है 5 की value आपको dv x square plus y square minus z है ठीक है चलो तो इस वाले को आप सबसे पहले इसमें multiply करो फिर इसमें multiply करो फिर इसमें multiply करो फिर इसमें multiply करो ठीक है तो यह हो जाएगा आपका i cap del upon del x x square plus y square minus z plus j cap del upon del y x square plus y square minus z plus k cap del upon del z x square plus y square minus z है ठीक है फ्रेंड चलिए कोई दिक्कत की बात नहीं है है ना आपने यहाँ पर simply क्या क्या है multiply क्या है अब यह को solve करते है आई क्याप डेको x square का differentiation करोगे तो हो जाएगा 2x y square का करोगे तो हो जाएगा 0 और जैड का करोगे तो यह भी हो जाएगा 0 क्योंकि x के respect में आद y को भी नहीं कर सकते हो जैड को भी नहीं कर सकते हो plus j cap x square कड souvent यहाप zero हो जाएगा y square का differentiation हो जाएगा 2y और यहांपжеeln का differentiation क्या हो जाएगा 0 ठीक है fan चलो else k cap X square का differentiation 0 Y square का differentiation 0 और Z का हो जाएगा minus 1 क्योंकि D upon DZ Z कितना होता है 1 और यहाँ पे sine का है आपका minus का है ठीक है तो आप इसको लिख सकते हो I cap 2X plus 0 minus 0 2X plus J cap 0 plus 2Y minus 2Y इसको लिख होगे 2Y और plus K cap 0 plus 0 minus 1 तो आपको लिखना पढ़ेगा minus 1 तो यह हो जाएगा 2X I cap अगर इसको लिख होगे तो फिर इसको लिख होगे तो लिख होगे 2Y J cap और इसको लिख होगे तो minus 1 K cap minus 1 रहने तो वहाँ जब coefficient लेना होगा तो आपको दिक्कत नहीं होगा तो friend हमने क्या निकाल लिए यहाँ पर हमने निकाल लिए प्यारा बच्चा gradient 5 अब आपको gradient 5 के लावा क्या निकालना था इसमें point निकालना था ना इसमें क्या करना था point यहीं पर put कर देना था ताकि वहाँ पर आपको क्या हो आसानी हो ठीक है चलो तो आप यहीं भी point put कर दू point क्या दिया हुआ at 125 12 और 5 तो देखो आप X के जगह पर 1 put करोगे Y के जगह पर 2 put करोगे Z के जगह पर 5 put करोगे X के जगह पे 1 I cap 2 Y के जगह पे 2 J cap और 1 और यहां पे कुछ नहीं है Z तो कुछ नहीं कुट होगा ठीक है होता तो करते हैं नहीं है तो नहीं पुट करेंगे 2 into 1 2 I cap plus 2 2 4 J cap minus 1 K cap ठीक है friend चलो तो हमने क्या निकाल लिया बेटा हमने निकाल लिया यहां पर gradient 5 जो की क्या है आपका जो की है 2 I plus 4 J cap minus 1 K cap ठीक है प्यारा बच्चा चलो अब बात करते हैं आके ठीक है यहां तक आप नोट कर लो यहां तक आपको कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए क्योंकि अपने सिर्फ औस ग्रेडियंट 5 निकाला है और ग्रेडियंट 5 आपको निकालना आता है तो अब यहां पर में भासन बाजी आपके साथ नहीं करूंगा जब करना था तो बहुत करा यहां पर करने की जरूवत नहीं है ठीक है चालो और questions का tension ना लो questions में इतने practice यहां पर करवा दूँगा आपको फिर अगर आप extra questions नहीं भी लगाते तो कोई दिक्कत की बात नहीं है maximum question में यहां पर discuss कर दूँगा आपको ताकि आप अच्छा सच्छा score करता हूँ ठीक है मेटा शालो आपको निकालना है unit vector ठीक है जिसको unit normal vector भी generally कहते है formula क्या होता है formula होता है gradient 5 upon mod gradient 5 ठीक है चलो तो आपने gradient 5 की वालू निकाली है कितना है 2i cap plus 4j cap और minus 1 k cap नीचे भी वही होगा पस यहां पर mod लग जाएगा 2i plus 4j minus 1 k cap ठीक है चलो तो mod solve करना मैंने आपको इससे पहले step में बताया था यहां पर फिर से देखलो कोई बड़ी बात नहीं mod को solve करना एक हमारे लिए मजाक है जो आपको करना है चलो तो mod कैसे solve होता है उसके लिए पना root लगाते है है ना root लगाने के बार 2 का square मतलब i के coefficient का square i का coefficient 2 है तो 2 का square plus j के coefficient का square j कितना है 4 तो यह हो जाएगा आपका 4 का square plus k का coefficient minus 1 है तो यहां पर minus 1 का whole square तो जब इसको लिखेंगे तो यह हो जाएगा 2i plus 4j minus 1 k cap upon root under 2 का whole square 4 ठीक है 4 का whole square 16 और minus 1 का whole square 1 तो यह हो जाएगा 2i cap plus 4 j cap minus 1 k cap अगर आप इसको सिर्फ k cap भी लिखोगा तो चलेगा 1 लिखने की जड़वत नहीं है और लिखते हो तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं रहने दो आपन को कौन सा पईसा लगा रहे हैं तो उसी का mod निकाल देना gradient में और उसको क्या कर देना friend आपको solve कर देना ठीक है चलो यह आपका gradient का mod हो गया अच्छे से और कही writing mistake तो नहीं ठीक है यहाँ पर mod निकालने के लिए अब root लगाओ root के बाद i के coefficient का square, j के coefficient का square और k के coefficient का square तो चलो फटा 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 एक और question कर लेते हैं है ना जब मजह आई रहा है जब अपन speed में चाहिए question और कर लेते ताकि ना हम लोग कम रहें ना हम लोग ज्याधा रहें एक average अपन questions यहाँ पर practice कर लें जहां से अपन को आफसानी हो ठीक है फेंड चले इसको note कीजिए फिर अपन आगे बढ़ते है note it बच्चा पार्टी, note it चले फेंड एगेन बहुत प्यारा सा question करते है फेंड और यह अभी हमारा YouTube पे demo lecture चल रहा mathematics 2 के लिए फेंड हो सकता है कि आखरी lecture हो क्योंकि अभी तक मैंने decide नहीं कि कि इसके बाद और लेक्सिस मुझे demo में देना है कि नहीं देना है तो अगर आपको अच्छा लग रहा है कि नहीं या जो सबढ़ा रहे हो अपन को समझ में आ रहा है तो आप full course ले सकते हैं उसके लिए आपको simply app download करना पड़ेगा link में आपको description आपको link बिल जाएगा ठीक है app आप download करोगे उसके बाद app के store पे आप जाओगे आप के store पे आपको महां पर mathematics 2 का course लिखेगा तो वहां से पर्चेस करके पूरे content को आप access कर सकते हो क्योंकि यह पूरा content आपको मानगे चुल जो mathematics 2 में सौ से यारा लेक्चेस तो हो नहीं वाले क्योंकि बहुत बड़ा topic है आपका बहुत बड़ा syllabus है तो इस बार अपनको ज्यादा मेहनत करना पड़ेगा बाकी मैंने बता दिया हो सकता है कि आगे आपके demo lectures आए और यह भी ह नहीं पसंद है तो कोई issue नहीं कोई भी जरूती है ऊपर सा वीडियो को dislike करके जा सकते हैं क्योंकि बहुत ऐसे बच्चों का मानना है कि सर यूटूब में सारे चीज़े फ्री है अपन पे क्यू करें आप जाके फ्री की चीज़े पढ़ों कोई issue यह नहीं है वहां से क्या अगेन होगा सिर्क पास होना है ठीक है क्या है नहीं मुझे नहीं मतलब है मैं चाहता हूं कि मेरा बच्चा अच्छे से चीजों को सीखे उसको हर एक चीज की knowledge हो इसलिए अपने एक separate batch run करते हैं अधरवाइस अपन यूटूब पे भी पढ़ा सकते हैं जिससे आपका कोई क कोशन देखे find the unit normal vector to the surface 5 यहां पर आपको फिर से दिया हुआ है function xq plus yq plus zq at 111 ठीक है बेटा चलो तो यहां पर आपको function दिया हुआ है तो function को आप यहां note कर लो क्या है xq plus yq plus zq point आपको बहुत simple यहां पर दिया हुआ है 1 1 और 1 ठीक है प्यारा बच्चा चले तो आप सभी को पता है कि अगर आपको unit normal vector निकालना है इससे पहले आपको क्या निकालना प तो gradient 5 means what better? Gradient 5 means operator 5, operator की value है आपकी i cap del upon del x j cap del upon del y plus k cap del upon del z और 5 की value friend x cube plus y cube plus z cube ठीक है? चलो तो सबसे पहले प्यारा बच्चा क्या होगा? यह यहाँ पर इन किनों multiply होगा? यहाँ multiply फिर यहाँ multiply और फिर यहाँ multiply ठीक है? तो अगर multiply करते हैं तो यह हो जाएगा i cap del upon del x x cube plus y cube plus z cube plus अगर यहाँ पर multiply होगा तो हो जाएगा i cap del upon del y x cube plus y cube plus z cube plus अगर यहाँ यहाँ पर multiply ह होगा तो यह हो जाएगा के कैप डेल अपॉंट डेल जैड एक्सक्यूब प्लस यक्यूब प्लस जैड क्यूब ठीक है चलो अब यहाँ पर डिफेंशेशन करते हैं तो आई कैप दगूत एक्सक्यूब का हो जाएगा थ्री स्क्रिस्पेक्ट में वाइक्यूब का हो जाएगा जीरो और जैलो फ्लस जैगा स्थेख अगर कैप करोगे च्यूब का बिजिड और जैड का चलो तो डिफ्रेंट सेशन में आपने महारत हासिल कर ली डिफ्रेंट सेशन में कोई भी ऐसा इशू नहीं है है ना सो आई कैप 3x2 प्लस जे कैप 3y2 प्लस के कैप 3z2 ठीक है चलो तो इसको अगर अच्छे से करोगे तो यह हो जाएगा 3x2 स्क्वार आई कैप प्लस 3y2 जे कैप प्लस 3z2 कैप ठीक है प्यारा बच्छा चलो कौनसे पॉंट पर निकालना है अपन को अपन को निकालना है एट 1, 1 और 1 तो यहां पर point बहुत ही simple इसका मतलब x के जगा पर 1 put करेंगे y के जगा पर 1 put करेंगे और z के जगा पर 1 put करेंगे तो यह हो जाएगा 3 1 का square i cap प्लस 3 यहां पर y square है y के जगा पर 1 तो 1 का square j cap प्लस यहां पर z है तो z के जगा पर 1 का square j cap तो यह आपका हो जाएगा 3i cap plus 3j cap plus 3k cap ठीक है प्यारा बच्चा चलो तो यहां से क्या निकल गया हमारा यहां से निकल गया हमारा gradient 5 जिसकी वैलू क्या ही प्यारा बच्चा जिसका वैलू आई है 3i 3j तरीके तो तो यहां तक तो अपन ने बहुत कर रहा ही काम ऐसा नहीं की यहां तक निकाम नहीं कर आया यहां तक अपन नियुकर अपन अच्छे से आगे भी अच्छी जाओ को अच्छी इससे बेस को बनाते हुँ चलेंगे दिरे-दिरे अराम-आराम से तब आप जाके जितने भी से उसको जागे फाल कर आ जाओगे और अगर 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 बेस नहीं बनाते तो अपन क्या होगा फारना फट कर आएंगे तो अपन को फटना नहीं फारना मैंने सुरू से बोला आपको ठीक है चले तो आप वीडियो को पाउस करके इसका नोट कीजिए फिर अपन आगे पार्टी कब तक देमो दूंगा देखता हूं मैं डेमो खाव यार मूड नहीं क्योंकि काम बहुत है ऑफ-लाइन बैचे से चालू हो चुक है तो अब और भी काम है वीडियो 10th के बैचे में नहीं ले रहा हूं अपनी लेकिन जब मैटलिस दिया चाहता हूं जब मेरा मुझे लगता कि मैंने कम से कम 30-35 स्कॉल रिसीव के मैंसे भरे पड़े थे हर बच्चा एक्जाम दिकर आया और हमसे बात किया मतलब दिल लित लिया भाई मैं क्या बूल और आरजी बीबी का बच्चों तो भईया कली पर बजात हो यह ठीक है लेकिन अच्छा लगा अपउनित वेक्टर ठीक है तो जूनित वेक्टर मीजब क्वाड एकप आपका क्या हो जाएगा ग्रेडियंट फाई अपान मॉड ग्रेडियंट फाई ठीक है यह आपका मॉड का साइन तो ग्रेडियंट फाई की वैलू कितनी है 3i प्लस 3j प्लस 3K और मॉड 3I प्लस 3J प्लस 3K ठीक है बच्चा तो यह हो जाएगा 3I cap प्लस 3J cap प्लस 3K cap अपन रूट अंडर देखो मॉड आपको solve करना आता है रूट अंडर I की कोफिसेंट का स्क्वेर फिर J के कोफिसेंट का स्क्वेर और फिर स्क्वेर ठीक है तो यह हो जाएगा 3I cap प्लस 3J cap प्लस 3K cap अपन 9 3 के स्क्वेर 9 और 3 के स्क्वेर 9 ठीक है चल तो यह हो गया 3I cap प्लस 3J cap प्लस 3K cap अपन में आपका 9 9 कितना होगे 18 और 18 और 9 रूट अंडर 27 ठीक है बच्चा चल इसको note कर लीजिए और यहां पर हमारा unit normal vector समाप्त होता है इसके बाद अपन पढ़ेंगे directional derivative फ्रेंट तो देखें हो सकता है कि मैं demo lectures दूँ उसमें या नहीं भी दूँ depend करता है मेरे mood पे mood अच्छा हो तो बहुत अच्छा होता यार मतलब थोड़ा ठीक है चले नोड़िट बच्चा पाटी note 8